हेलो गाइस, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल पर। आज मैं लाया हूं RVUNL 8 नवंबर का जूनियर असिस्टेंट कॉमर्शियल असिस्टेंट का exam paper with solve answer key के साथ। इस वीडियो में आपको जीके के साथ साथ मैथ, हिंदी, इंग्लिश, रीजनिंग जितने भी क्वेश्चन आए थे वो सारे मिल जाएंगे और साथ ही साथ आपको आंसर भी मिल जाएगा, ताकि आप इस वीडियो को देखकर अपने आंसर को देख सको कि आपका आंसर सही हुआ है या गलत। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाला हर पेपर आपको इसी चैनल पर सबसे पहले मिल जाए। हर शिफ्ट का पेपर इसको चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, हर शिफ्ट का पेपर इसी चैनल पर आपको सबसे पहले मिलेगा विथ सोल्व के साथ। तो आइए स्टार्ट करते हैं पेपर। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये RVUNL junior assistant commercial assistant का 8 तारीख का पेपर है जो कि फर्स्ट शिफ्ट में लगा है। तो इसमें आपसे क्वेश्चन पूछे गए थे और ये बिल्कुल एक्यूरेट क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है, नागौर कौन से नंबर का जिला है? तो नागौर जो है आपका आंसर होना चाहिए 5वें नंबर का सबसे बड़ा जिला है नागौर। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, ब्लू सिटी किसे कहा जाता है? आपका आंसर होना चाहिए था जोधपुर। जोधपुर को ब्लू सिटी के, के नाम से जाना जाता है। अब देखिए आपसे ब्लू सिटी पूछा गया है तो इसके आसपास के क्वेश्चन मैं बता देता हूं ताकि आने वाले डे में आपसे पूछे जा सकते हैं। तो पहला है गोल्डन सिटी। गोल्डन सिटी पूछा जा सकता है। गोल्डन सिटी कहा जाता है जैसलमेर को, याद रखना। अगर गोल्डन सिटी नहीं पूछ सकता है तो वो झीलों की नगरी लेक सिटी पूछ सकता है। लेक सिटी है उदयपुर को कहते हैं झीलों की नगरी। तीसरा जो है पिंक सिटी किसे कहा जाता है? पिंक सिटी कहा जाता है जयपुर को। तो इस तरह से आपको आसपास के क्वेश्चन भी याद रखने हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, करणी माता का मंदिर कहाँ पर स्थित है? करणी माता का मंदिर है बीकानेर में और सफ़ेद चूहों के लिए भी जानी जाती है। इस तरह से आपको आसपास के क्वेश्चन भी याद रखने हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, राजस्थान की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? वसुंधरा राजे प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी। आपको ऐसे भी पूछा जा सकता है प्रथम पुरुष मुख्यमंत्री कौन थे, तो आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, राजस्थान की सीमा कितने जिलों से लगती है? तो राजस्थान की जो सीमा है 4 जिलों से लगती है और कितनी किलोमीटर की लंबाई है इसकी? 1070, याद रखना, इसको पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सबसे कम अवधि का मुख्यमंत्री थे। क्वेश्चन नंबर सेवन है, गुरु शिखर की ऊंचाई क्या है? तो गुरु शिखर की ऊंचाई है 1722, आपको ये टिक करना था। क्वेश्चन नंबर एट, पेट के अंदर कौन सा अम्ल पाया जाता है? पेट में पाया जाता है HCl। Question number nine जो था, सैनिटाइज़र जो है उसमें कौन सा रसायन यूज किया जाता है? तो उसमें इथाइल एल्कोहल यूज किया जाता है। आपको आंसर ये होना चाहिए था। क्वेश्चन नंबर दसवां है, राजस्थान का दूसरा राज्यपाल कौन था? तो संपूर्णानंद जो थे दूसरे राज्यपाल थे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पूछा गया था, ओलंपिक में गोल्ड किसने जीता था? तो गोल्ड ऑप्शन मुझे पता नहीं है।
क्वेश्चन नंबर बारहवां है, मेसा का पठार कहाँ पर है? मेसा का जो पठार है वो है चित्तौड़गढ़ में। आपका आंसर चित्तौड़गढ़ होना चाहिए था। क्वेश्चन नंबर तेरहवा पूछा गया था, टाइगर रिजर्व जो है एमपी में है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, दुर्गापुर कृषि कहाँ पर है? दुर्गापुर कृषि है जयपुर के अंदर। क्वेश्चन नंबर पंद्रहवा पूछा गया था, रेल मंत्रालय हाल ही में किसको सौंपा गया है? तो रेल मंत्रालय हाल ही में सौंपा गया है अश्विनी को, ये करेक्ट का है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, सबसे बड़ी धमनी कहाँ पर पाई जाती है? क्वेश्चन नंबर अठारहवा है, मानव शरीर में एच सी एल बनता है जठर में। क्वेश्चन नंबर उन्नीस पूछा गया था, मान मनुष्य का मस्तिष्क का कौन सा भाग सोचने का काम करता है? प्रमस्तिष्क आपका आंसर होना चाहिए था। और बीसवां क्वेश्चन है, बी एल जाटावर अध्यक्ष थे R S M S S B के। आपको एक बात बता दूं, जो आपकी एक मिनट, आपका जो करंट अफेयर है, मैं फिर से बता रहा हूँ, चार चार महीने का पूछा जा रहा है। इस बार जो पूछा गया है फर्स्ट मार्च से जून तक का पूछा गया है, इससे ज़्यादा नहीं पूछा गया है। तो आप का जो एक बात बता देता हूँ आपको, इम्पोर्टेंट बात है और एक सच्ची बात है, जो आपका इस एग्ज़ाम को लेकर जो पहले जो डेट आई थी उस डेट से पहले की जो करंट अफेयर है उससे ही पूछा जा रहा है। मतलब का यह है कि जो आपको पहली बार जो एग्ज़ाम डेट दी गई थी उस डेट से पहले का करंट अफेयर पढ़िए, उसके बाद का मत पढ़िए, क्योंकि जो एग्ज़ाम पेपर है उसी डेट से पहले बना दिया गया था, ये कंफर्म बात है। तो करंट अफेयर आपको जो पहले एग्ज़ाम डेट दी थी उसी डेट से पहले का करंट अफेयर पढ़ना है और जनवरी से जुलाई तक आप करंट अफेयर पढ़ लीजिए, आपके एक भी गलत नहीं होगा। अब बात करते हैं मैथ के पोर्शन में क्या था। मैथ के पोर्शन बहुत ईजी आ रहा है, प्रॉफिट लॉस था, मेंसुरेशन में एक क्वेश्चन बता रहे हैं पर कोई बता रहा नहीं आया था, अब एक मान लेते हैं। सिंप्लीफिकेशन में तीन से पाँच क्वेश्चन आते हैं, आपको पता है आई बी पी एस एग्जाम ले रहा था, सिंप्लीफिकेशन में से तो जरूर जरूर आएगा। एज के क्वेश्चन तो बता रहे हैं और रेशियो के तीन क्वेश्चन आए थे। एलजेब्रा से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं और ग्राफ से मैं आपको पहले बता चुका हूँ पाँच से चार क्वेश्चन पूछे गए थे, ग्राफ निकाल के जाइएगा। हिंदी की बात करते हैं तो हिंदी में आपसे पैसेज पूछा गया है चार क्वेश्चन, रिक्त स्थान खाली स्थान भरने थे चार क्वेश्चन पूछे गए थे, गलती सुधारने के तीन चार क्वेश्चन पूछे गए थे और लोकोक्ति मुहावरे इस तरह से पूछे गए थे तीन या पाँच क्वेश्चन। फिर इसके बाद इंग्लिश में पैसेज आया था, पी क्यू आर एस से भी पूछे गए थे चार क्वेश्चन, स्पेलिंग थे, एंटोनम सिनोनम्स और एरर आपसे पूछे गए हैं इस तरह से। रीजनिंग में sitting arrangement, blood relation, series के क्वेश्चन, और इवन सेलोनिज्म और पजल आपको निकाल के जानी है, पूछी जा रही है। तो इस तरह से आज के पेपर में ये था। अब इसके बाद मैं सेकंड शिफ्ट का जो पेपर होगा वो ला दूंगा और उसके बाद एनालाइज करके आपको मैं सब कुछ बता दूंगा कि किस तरह से पेपर बनाया जा रहा है और क्या है पूरा निचोड़ पेपर का। तो उसी हिसाब से आप पढ़ लेना, क्योंकि अभी सेकंड शिफ्ट का पेपर आते ही पता चल जाएगा कि इसके आसपास का या बिल्कुल अलग पूछा जा रहा है। जो भी होगा मैं आपको बता दूंगा, बिल्कुल उसको एक्यूरेट बता दूंगा कि किस तरह से पेपर पूछा जा रहा है और वही उसी बेस पर आप चल दिए, उसी बेस के हिसाब से आप तैयारी कर लेना आने वाले एग्जाम में, तो आपकी हंड्रेड परसेंट सही पेपर जाएगा। तो ये था वीडियो में। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको मैं ये बता सकूँ कि किस तरह से पेपर आ रहा है, किस तरह से आपको पढ़ना है और हर शिफ्ट का पेपर आपको इसी चैनल पर मिलेगा। तो thank you so much. Video को लाइक करना और सब्सक्राइब जरूर करना चैनल को। Thank you so much.